नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सारे लोग? तो आज रविवार है तो इसलिए एक रूप कथा की कहानी लेके आ गई हूँ, Bhindeshi Rupkatha, श्री Hirendralal Dhar इनके संकलन से। इन्होंने ये जो किताब का संकलन बोलिए या अनुवाद बोलिए, ये किए हैं Grimms' Fairy tales इस किताब से। और ये किताब प्रकाशित हुई है किशोर भारती से। 1956 में ये पहली बार प्रकाशित हुई थी। इसकी जो तस्वीरें हैं वो बनाए हैं श्री हरेंद्र चक्रवर्ती, श्री बड़ौदा प्रसन्न दास और श्री अशोक धर। तो चलिए शुरू करते हैं। इस किताब से मैं पहले भी कुछ कहानियाँ पढ़ी पढ़ी हूँ मैं। तो आज जो नाम मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है, जय जयंती, Joy Jayanti. तो चलिए बच्चों हम पढ़ लेते हैं Joy Jayanti, तो तो <laughs> चलिए शुरू करते हैं। Joy Jayanti, जय जयंती। एक गांव के बगल में एक बहुत गहन वन था। वन के मध्य एक सुंदर सा मकान था। उस मकान में रहती थी एक परी। उस मकान के चारों तरफ वो अपने हिसाब से मंत्र पढ़ के रखी थी, इसलिए कोई भी कोई भी लड़का वहां पर अगर घुस जाता तो और वो कभी भी वापस नहीं आ पाता था। और कोई लड़की अगर वहां पर घुस जाती थी तो वो पंछी हो जाती थी। और वो परी क्या करती थी कि वो एक सोने के पिंजड़े में उन पक्षियों को, वो जो पंछियों को रख रख लेती थी अपने बरंदा बरामदे में, वो लटका के, वो जो आ, सोने के जो पिंजरा है उसको लटका के रखती थी। तो ऐसे ही लगभग 700 पंछियों के पिंजरे में वो 700, लगभग लगभग 700 आ, क्या बोलूं, पंछियों को वो पाल रही थी। ऐसे ही गांव के दो भाई बहन थे। एक दिन खेलते खेलते उसी वन में वो लोग जा पहुंचे। भाई बहन के नाम है जय और जयंती। वन में आकर ही वो लोग रास्ता भूल गए, ढूंढ ना पाए। वो जितना ढूंढते रहे उतना ही वो और खो जाए वन के अंदर। देखते देखते सांझ हो गए, सूर्य अस्त गए। तो जहां तक सूर्यास्त हो गई भाई, जयंती एक पंछी हो गई और पंछी होकर जय के हाथों में हाथों में से वो अपने आप को छुड़ा के उड़ गई। ये क्या हुआ? जय तो पहले चौंक गया और फिर धीरे धीरे वो रोना चालू कर दिया और वो वन के अंदर ही घूमने लगा और सोचने लगे लगा कि कहाँ गया, कहाँ गई जयंती, क्यों ऐसा हो गया। अंधकार वन में वो घूमते घूमते बहुत ही अवसन्य, यानी कि बहुत ही थक गया वो।
एक समय वो सो भी, वो सो गया एक पेड़ के नीचे। सोते सोते जय अजीब सा एक ख्वाब देखा, अजीब सा एक स्वप्न देखा उसने, जिस स्वप्न में वन के अंदर एक जगह है जहाँ पर खूब सारे जवा जवा यानी कि गुरल, खूब सारे सारे गुरल खिला हुआ है और एक फूल बहुत ही बड़ी सी थी, उसके अंदर एक मोती थी सफ़ेद सा और वो एकदम चमक रही थी। और वो उस मोती को लेके एक बुलबुल को जहाँ तक छुआ, छू दिया उस मोती से वो बुलबुल तुरंत जयंती बन गई और फिर वो अपने बहन के हाथ पकड़ के घर वापस आ गई। घर वापस आ गया, यही था पूरा का पूरा सपना। सुबह हुई, नींद टूटी और टूटते ही जय निकल पड़ा उसी गुड़हल के यानी कि जवा के जवा के संधान में। वन दर वन वो घूमता रहा, कितने सारे वो फूल देखे, लेकिन स्वप्न में देखा हुआ वैसा जवा के बगीचा उसको नहीं मिला, वैसा कोई बाग उसको नहीं मिला। वन के माझ मझधार में वो आजू बाजू वो बीच में कहीं पर भी, मतलब वो वन में हर जगह पे वो घूमता रहा और रोता रहा। दिन बीतते गए, ऐसे बीतते बीतते सात दिन चला गया। वो घूमते घूमते रोते रोते लगभग वो पागल ही हो गया। ऐसी इसी स्थिति में एक दिन वो उस जवा के बगीचे में आ पड़ा, जहाँ पर सिर्फ जवा और जवा यानी कि गुरहेल और गुरहेल, या और एक सुंदर सा नाम है, है ना, मंदार, जहाँ पर सिर्फ मंदार ही मंदार मंदार खिला हुआ था। आ, मंदार ये तो लड़कों का नाम होता है, राइट। तो इसी के बीच में सबसे बड़ा जो मंदार था उसमें उसने देखा एक सफ़ेद सा मोती है। उस फूल को वो चुन लिया और जय चला अब जयंती के खोज में। उस बगीचे के बगल में ही थी परी की मकान। दरवाजा खुला हुआ था, परी तब और कहीं पर गया गई हुई थी। तो अंदर जाके जय देखा कि है बराम बरामदे में तो सात सौ ऐसे सोने का पिंजरा लटका हुआ है जिसमें पंछियां हैं। उसको क्या लगा, वो पिंजरे का दरवाजा खोल दिया और खोलते ही वहां से जो पंछियां पंछियां निकलते रहे और वो एक के बाद एक को उस मोती से छूता गया और वो पंछियां एक एक करके लड़कियों में तब्दील होती गईं। देखते देखते आखिरी जो पिंजरा था उसमें से जो पंछी निकली, जो बुलबुल थी, उसको जहाँ तक वो मोती छुआ छू दिया उसने, तो उससे उसकी बहन यानी कि जयंती निकल के आ गई। जय तब बहुत खुश हो गया <laughs> और अपने बहन के हाथ पकड़ के पूरे के पूरे वो सात सौ बच्चियों को लेकर वो वन से वापस आ गया।
और इस तरफ़ परी तो तब एकदम गुस्से में हाँ हाँ करके वापस आ गई। और वो जब देखा, वो जब देखी कि जय के हाथ में वो मंदार है, वो कुछ नहीं कर पाई। तो इतने दिनों से जितने सारे माँ बाप अपने बच्चियों को खोकर रो रहे थे, वे अपने बच्ची को वापस मिलते ही वे खुशी से झूम उठे। सात सौ माँ बाप खुशी से हंस उठे, खिल उठे। तो सारे जय को आशीर्वाद किए, चारों तरफ़ जय जयकार पड़ गया। <laughs> तो दुष्टजन बार बार करे अन्याय, आखिरी समय, आखिरी वक्त में एक दिन वे दुष्ट सब कुछ हराए मतलब वो सब कुछ खो दे। तो बच्चों, आज का ये सीख तो यहाँ पर ही लिखी हुई है, लेकिन मेरे हिसाब से एक सीख ये भी है कि हम प्रकृति से ही बने हुए हैं। अगर हम प्रकृति से तालमेल बना के रख के आगे बढ़ते जाएँ तो हमारे ज़िंदगी में मुसीबत भी कम आते हैं और अगर हम मुसीबत में पड़ते भी हैं तो प्रकृति के कृपा से हम उससे निकल भी पाते हैं। तो बच्चों, आज के लिए काफ़ी है। <laughs> अच्छा नहीं नहीं, काफ़ी तो नहीं है, चलो, आप मस्ती तो ज़रूर करना, लेकिन आ, कौन सा फूल आपको ज़्यादा पसंद है ज़रूर बताना, ठीक है? तो चलो आज के लिए इतना ही, टाटा।